अभी तक हमने बात की कि किस तरीके से आप अपनी वेबसाइट, अपनी एप्लीकेशन का डेटा ट्रेस कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं बाय यूजिंग Google Analytics. लेकिन क्या आपको पता है कि आप अपनी ब्लॉगर वेबसाइट को भी कनेक्ट कर सकते हैं एनालिटिक्स से? सो, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपनी ब्लॉगर वेबसाइट को कनेक्ट करेंगे जिससे कि आप अपने ब्लॉगर वेबसाइट का डेटा भी ट्रेस कर पाओ, मॉनिटर कर पाओ by using Google Analytics. Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So हम बात कर रहे हैं ब्लॉगर वेबसाइट की। तो सबसे पहले तो मैं एनालिटिक्स पर थोड़ा आपको सेटअप बता देती हूँ कि कैसे आप वहां पर सेटअप करके कोड वहां से जनरेट करेंगे। तो देखिए, वैसे तो ऑलरेडी मेरे इस Google Analytics में कुछ प्रॉपर्टीज जो हैं लॉग्ड इन है, लेकिन आप चाहें तो डायरेक्टली जब आप Google Analytics को ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके की ही विंडो दिखाई देगी, ठीक है। तो आप कंफ्यूज में तो होइएगा अगर आपको कुछ डिफरेंट इंटरफेस दिखता है तो। तो जैसे अकाउंट डिटेल है तो यहाँ पर लेट्स से कि मैं एक अकाउंट डिटेल्स यहाँ पर डाल देती हूँ। जैसे अकाउंट का नेम मैंने डाल दिया, कुछ भी हो सकता है ये अकाउंट। देन उसके बाद में कुछ आप यहाँ से गूगल के प्रोडक्ट्स को सेलेक्ट कर सकते हो। मैं एक बार सबको ही हटा देती हूँ। And then I have to click on the next. Next करने के बाद में आपसे यहाँ पर प्रॉपर्टी का नेम पूछा जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मैं पहले अपना ब्लॉगर वाली वेबसाइट ओपन कर लेती हूँ। तो देखिए, जैसे ये मेरा जो वेबसाइट है जो ब्लॉगर पर बनी हुई है वो है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर पार्ट पर मुझे जो है इसका डेटा ट्रेस ट्रेस करना है, तो मैं इसका जो नाम है वो एज इट इज यहाँ पर डालूंगी, जैसे मेरी प्रॉपर्टी का नाम है, ठीक है। उसके बाद में फिर आपको रिपोर्टिंग टाइम जोन यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ से India कर देती हूँ, आप अपनी कंट्री का जो है सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में करेंसी, तो करेंसी यहाँ पे ब्रिटिश पाउंड है, तो मैं इसको यूएसडी कर देती हूँ, यानी डॉलर्स कर देती हूँ, ठीक है, या फिर आप आईएनआर भी कर सकते हो, ठीक है। अब शो एडवांस सेटिंग्स हैं, तो यहाँ पर अगर आपको यूनिवर्सल एनालिटिक्स की प्रॉपर्टी ऐड करनी है तो वो आप सेलेक्ट कर लोगे, अदरवाइज आपको GA4 की प्रॉपर्टी ऐड करनी है तो आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, ठीक है। आपको यूनिवर्सल एनालिटिक्स चाहिए तो आप इसको क्लिक कर लोगे। अब नेक्स्ट पर हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में ये आपसे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है कि आपकी इंडस्ट्री आप सेलेक्ट कर लो, ठीक है। सो लेट्स से मैं अपनी इंडस्ट्री यहाँ पर अदर वाली कैटेगरी में डाल देती हूँ। अदर के बाद में बिजनेस स्मॉल कर देती हूँ एंड उसके बाद में कुछ भी लाइक बेसिक चीज़ें जो हैं आप सेलेक्ट कर लेते हो एंड आपको सेलेक्ट करना है क्रिएट, ठीक है। क्रिएट करने के बाद में ये कुछ हमारी टर्म्स एंड कंडीशंस आएंगी, इस पर मैं इसको टिक कर रही हूँ और आई एक्सेप्ट पर मैं क्लिक करूंगी। अब यहाँ पर आप देखोगे तो अब आपसे पूछा जा रहा है कि अब आपको अपना एक डेटा स्ट्रीम को सेटअप करना है जिससे आप डेटा जो है कलेक्ट करना शुरू कर सको, ठीक है। तो आप यूनिवर्सल एनालिटिक्स करोगे तो डायरेक्टली वहां पर टैग्स आ जाएंगे, वहां पर ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको अपने Google Analytics को कनेक्ट करने के। लेकिन यहाँ पर बोल रहा है कि आपको डेटा स्ट्रीम को कलेक्टिंग डेटा कलेक्ट करने के लिए आपको सेटअप करना पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं प्लेटफॉर्म को चूज कर रही हूँ, जैसे वेब आ गया। तो देखिए, जैसे ये मेरी वेबसाइट का जो है नाम है कि ब्लॉगर पर ही मैंने एक स्पेस मेरा क्रिएट किया हुआ है, दैट इज, ठीक है। तो मैं इसको लाकर यहाँ पर वेबसाइट में यहाँ पर कॉपी कर रही हूँ, ठीक है, और यहाँ पर अपनी नेम जो है अपनी वेबसाइट का वो यहाँ पर डाल रही हूँ, ठीक है। ये करने के बाद में मैं यहाँ पर क्रिएट स्ट्रीम पर क्लिक करूंगी, ठीक है। जैसे ही क्रिएट स्ट्रीम पर आप क्लिक करोगे तो ये यहाँ पर देखिए कुछ, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये वेब स्ट्रीम की डिटेल्स आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर ये टैगिंग इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है। ये कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं जिसे आप टैग करेंगे या फिर अपनी वेबसाइट में अपलोड करेंगे तभी आपका डेटा जो है वो ट्रेस होना चालू होगा। तो इसमें आप देखोगे तो ये ग्लोबल साइट टैग है, इसको आपको ओपन करना है। तो यहाँ पर देखिए ये एक टैग दिया हुआ है, इस टैग को कॉपी करके आपको अपने HTML के हेड सेक्शन में इसको पेस्ट करना है। लेकिन क्योंकि हम ब्लॉगर पर इसको पेस्ट कर रहे हैं तो भी यहाँ पर भी आप अपना HTML जो है एडिट कर सकते हो। मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो इसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद में आप देखोगे तो ये हमारा ब्लॉगर का पोस्ट आ गया है। यहाँ पर आपको जाना है इस थीम पर, ठीक है। ये देखिए ये हमारा फ्रंट, जैसे ही आप ओपन करेंगे ब्लॉगर तो यही आपको विंडो जो है ओपन होगी। यहाँ पर आपको जाना है इस थीम पर। थीम पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ये आपकी जो भी थीम आपने सेलेक्ट की हुई है वो आ रखी है। आप चाहें तो यहाँ से कोई दूसरी थीम जो है वो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, इसको मैं जैसे अप्लाई कर सकती हूँ, लेकिन अभी जो ये वाली थीम है इस पर मैं आपको बता देती हूँ कि ये देखो यहाँ पर कस्टमाइज का ऑप्शन है। इस पर अगर मैं क्लिक करूंगी तो यहाँ पर मेरे को कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। इसमें आपको एक ऑप्शन है एडिट HTML, ठीक है। यहाँ से हम अपने HTML को एडिट कर पाएंगे। एडिट HTML पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगी तो आप देखेंगे यहाँ पर HTML ओपन हो जाएगा। तो ये जो हमारे टैग है इसको हमने कॉपी किया था, इसको अब हम अपनी वेबसाइट के हेड सेक्शन में पेस्ट कर देंगे। तो देखिए ये हेड सेक्शन यहाँ से जो है शुरू हो रहा है। आप इसको यहाँ पर कहीं बीच में भी पेस्ट कर सकते हो। मैं जैसे जहां पर हेड सेक्शन शुरू हो रहा है उसके जस्ट बाद ये जो टैग है ये लगा दूंगी। ये लगाने के बाद में आप इसको सेव कर दोगे, ठीक है। यहाँ पर ये सेव का ऑप्शन है, ये सेव कर दोगे। तो अब आपके HTML में ये जो Google Analytics 4 का जो टैग था वो लग चुका है। सेम इसी तरीके से हम यूनिवर्सल एनालिटिक्स का जो टैग है वो भी आप इसमें लगा सकते हैं। और इसी तरीके से आप गूगल सर्च कंसोल का, गूगल टैग मैनेजर के जो टैग्स हैं वो अपने ब्लॉगर वेबसाइट में लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पर आपका जो है ये टैग लग चुका है। फोर्टी एट आवर्स के बीच में ये यहाँ पर जो है थोड़ा इन्फॉर्मेशन को गैदर करेगा, ओके। अदरवाइज ये सिर्फ मैंने आपको एक डमी एग्जाम्पल दिखाया है, बट इसी तरीके से आपको अपने ब्लॉगर वेबसाइट को Google Analytics से कनेक्ट करना है। सो आई होप इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा। एंड जो भी ब्लॉगर वेबसाइट यूज कर रहे हैं, जस्ट कीप वर्किंग हार्ड, और इस तरीके से आप अपने डेटा को, अपने जो भी ब्लॉगर पर कैसा परफॉर्म आप कर रहे हो उसको आप ट्रेस कर सकते हो on Google Analytics. So isn't it amazing? So इसी तरह की वीडियोस के लिए do subscribe to WsCube Tech channel. And अगर आपको Google Analytics का कंप्लीट कोर्स चाहिए वो भी एकदम फ्री में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको playlist का लिंक मिल जाएगा। सारी वीडियोस वहां पर अवेलेबल है, आप अपने अकॉर्डिंग वहां से वीडियोस जो हैं देख सकते हो। साथ ही वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much.